Hello everyone, good morning to all of you. Welcome to logic Pathshala. आज के इस video में हम कवर करेंगे 16 December 2022 के इंपॉर्टेंट current affairs के क्वेश्चंस। इस video का pdf आप लोग को टेलीग्राम पर मिल जाएगा, लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में दिया गया है। तो फ्रेंड्स, इंपॉर्टेंट सेशन है, आपके सभी एग्जाम में देखिए आपको काफ़ी हेल्प करेगा। साथ ही में current affair revision की video भी हम जल्द ही स्टार्ट करने वाले हैं, जो होगी आपकी current affairs 2022 का मैराथन। पार्ट वाइज हम करेंगे ताकि पूरे साल का current affairs आप लोग रिवाइज कर सकें। तो जल्द ही वो वीडियोस मिल जाएंगी, उसके लिए प्लीज़ logic pathshala से जुड़े रहें। तो चलिए फिर video की शुरुआत करते हैं आज के एक मोटिवेशन कोट से। क्यों उठे हो आज सुबह, पिछला दिन दोहराने के लिए या नया दिन लाने के लिए? तो देखिए आपके ऊपर डिपेंड करता है कि आज आप क्यों उठे हैं, कि कल जो आपने गलतियां करी या कल जो भी चीज़ें हुई हैं उस पर रिग्रेट करने के लिए, उस पर सोचने के लिए, या फिर एक नया दिन लाने के लिए, मीन्स एक नई शुरुआत करने के लिए, जो गलतियां करी हैं उनसे सीख के आगे बढ़ने के लिए और आगे बढ़ के नई चीज़ करना, एक हार्ड वर्क के साथ चीज़ें करना, तो ये आपके ऊपर डिपेंड करता है। तो इसलिए उठिए और आगे बढ़िए, ना कि पीछे आपको जाना है या फिर किसी चीज़ पे आपको रुक जाना। आपको रुकना नहीं है जब तक आप अपने लाइफ का टारगेट पूरा नहीं करती हैं। जो आपने सोचा है, सपने देखे हैं, उसके लिए देखिए मेहनत आपको ही करनी पड़ेगी। तो चलिए फ्रेंड्स शुरू करते हैं इम्पॉर्टेंट डे से। तो आज देखिए 16 दिसंबर, आज के दिन आपका दिन एक ऑब्जर्व होता है विजय दिवस। विजय दिवस मनाया जाता है 16 दिसंबर को। तो देखिए विजय दिवस ना 1971 में का जो युद्ध हुआ था, इंडिया पाकिस्तान के बीच में जो युद्ध चल रहा था, तो उस युद्ध में पाकिस्तान पर जो हमारी इंडियन आर्म्ड फोर्स की जीत हुई थी, जो हमारे जो वीर जवान थे, जो जिन्होंने बलिदान दिया था, उनकी वीरता की याद में जो है ये दिवस मनाया जाता है कि जो उन्होंने सेक्रीफाइस किए, जो उन्होंने सर्विस दी हमारे राष्ट्र को, उसी को एक तरीके से कमेमोरेट करने के लिए विजय दिवस हर साल आपका 16 दिसंबर को मनाया जाता है। इस बार हम सेलिब्रेट कर रहे हैं फिफ्टी फर्स्ट नंबर का विजय दिवस। तो वेरी इंपॉर्टेंट, ये छोटे छोटे पॉइंट्स आपको ध्यान रखनी है। चलिए अब हम शुरू करते हैं क्वेश्चन नंबर फर्स्ट से। क्वेश्चन है हमारा, which edition of India and Kazakhstan joint training exercise जिसका नाम है काजिंद 22 स्टार्ट्स एट उमरोई मेघालय। तो देखिए अभी काजिंद 22 ये एक्सरसाइज है जो कि हुई इंडिया और कजाकिस्तान के बीच में। कहाँ पे शुरू हुई? उमरोई मेघालय में, और ये 26 दिसंबर तक ये एक्सरसाइज चलेगी। अब पूछा गया है कि कौन सा एडिशन शुरू हुआ है, तो एडिशन हुआ है, आंसर हो जाएगा 6 एडिशन। ध्यान क्या क्या रखना है, किस किस के बीच में हुई, कहाँ पे हुई, ये भी हमें वेन्यू भी हमें जो है ध्यान रखना है। ये जो एक्सरसाइज है इसकी शुरुआत देखिए 2016 में हुई थी। 2016 में ना इसका नाम क्या था एक्सरसाइज, इसे कहते थे प्रबल दोस्तियक।
के रूप में इसे शुरू किया गया था। उसके बाद देखिए ये जो एक्सरसाइज है उसको अपग्रेड किया गया और 2018 में इसका नाम क्या करा गया, एक्सकाजिंद। तो इसका नाम जो है वो बाद में चेंज हुआ था, ये ध्यान रखिएगा। अब रिवीजन ना करें भाई, ऐसा देखिए हो नहीं सकता, तो चलिए रिवाइज करते हैं। एक्सरसाइज की बात हो रही है संगम। जो एक्सरसाइज संगम है ये यूएस और इंडिया के बीच में हुई, सेवेंथ एडिशन कहाँ पे हुई, गोवा में। नेक्स्ट देखिए हरिमऊ शक्ति एक्सरसाइज जो कि इंडिया और मलेशिया के बीच हुई, कहाँ पे, पुले क्लांग मलेशिया में। नेक्स्ट जो एक्सरसाइज है वो है नसीम अल बहर। ये एक्सरसाइज हुई इंडिया और ओमान के बीच में, थर्टीन्थ एडिशन, कहाँ पे, कोस्ट ऑफ ओमान। अगले एक्सरसाइज का नाम है गरुण शक्ति। गरुण शक्ति एक्सरसाइज हुई इंडिया इंडोनेशिया के बीच में और इसका वेन्यू कहाँ पे रहा, कारावंग इंडोनेशिया। तो इतना पॉइंट जो है वो आपको ध्यान रखने हैं एक्सरसाइज से। अगला क्वेश्चन है India and which country have signed a joint declaration of intent on migration and mobility to arrive at a mutually beneficial arrangement on migration and mobility between the two countries. तो भारत और किस देश ने दोनों देशों के बीच प्रवास और गतिशीलता पर पारस्परिक रूप से लाभकारी व्यवस्था पहुंचने के लिए प्रवासन और गतिशीलता पर एक संयुक्त घोषणा पत्र पर हस्ताक्षर करे हैं। तो ये जो डिक्लेरेशन साइन हुआ है दोनों कंट्रीज़ के बीच में माइग्रेशन और मोबिलिटी को लेके, दूसरी कंट्री कौन सी है? Answer is Finland. तो इंडिया और फिनलैंड ने साइन किया है एक जॉइंट डिक्लेरेशन माइग्रेशन और मोबिलिटी, मतलब प्रवास और गतिशीलता को लेके ये जो डिक्लेरेशन है दोनों कंट्रीज़ के बीच में साइन किया गया। अब ये क्या सुविधा देगा? तो ये फैसिलिटेट करेगा स्टूडेंट्स को, जो एकेडमिक्स हैं, रिसर्चर्स हो गए, बिजनेस पीपल हैं, जो प्रोफेशनल्स हैं, उन सभी को जो एक तरीके से कई बार ऐसा होता है ना कि इरेगुलर माइग्रेशन हो जाता है, अनियमित प्रवासन है, उससे निपटने में ये सुविधा प्रदान करेगा। किस किस के बीच में ये डिक्लेरेशन साइन हुआ? तो जो हमारे यूनियन मिनिस्टर हैं स्टेट फॉर एक्सटर्नल अफेयर्स के वी मुरलीधरन और जो फिनलैंड की जो मिनिस्टर ऑफ एम्प्लॉयमेंट हैं तुला हातीन, इनके बीच में ये डिक्लेरेशन साइन हुआ है। तो इंडिया की तरफ से किन्होंने साइन किया, इनका नाम जो है आप लोग ध्यान रखिएगा। बात करते हैं फ्रेंड्स फिनलैंड की, तो आप देख सकते हैं मैप में फिनलैंड की लोकेशन और फिनलैंड के पास में जो आपको सी दिख रहा है ये कौन सा है, ये है बाल्टिक सी। कैपिटल है यहाँ की हेलसिंकी, करेंसी है यूरो, प्राइम मिनिस्टर का नाम है सना मारिन।
अगला क्वेश्चन है, which country's finance ministry has printed the first US bank notes with two women signature. Very important. देखिए पहली बार क्या है कि जो यू नोट्स है ना, करेंसी नोट्स हो गए, उनके ऊपर दो महिलाओं के हस्ताक्षर जो है वो छापे गए हैं। और ये वुमेन्स आप देख सकते हैं दोनों वुमेन हैं जिनके साइन उस नोट, उन नोट्स पर हुए हैं। और ये पहली बार ऐसा हुआ है यूएस की फाइनेंस मिनिस्ट्री ने जो है इसे प्रिंट किया है। हिंट आपको यहाँ से मिल गया होगा, बट इसकी जगह आपको ये भी आ सकता है कि फर्स्ट करेंसी नोट्स जिस पे टू वुमेन्स के सिग्नेचर हुए हैं और ये प्रिंट किया है यूएस की फाइनेंस मिनिस्ट्री ने, ध्यान रखिएगा। अब ये जो नए करेंसी नोट्स हैं ये इनकी वैल्यू क्या है, वन डॉलर और फाइव डॉलर की वैल्यू है जिस पे इनके साइन हुए हैं। और इन दोनों वुमेन्स का नाम भी ध्यान रखेंगे क्या है, फर्स्ट का नाम है जेनेट येलेन एंड सेकंड नाम है लिन मालेरबा। इन दोनों के जो हैं वो इस पे साइन हुए हैं। यूनाइटेड स्टेट्स करेंसी नोट्स जो हैं ये पॉपुलरली इनको ग्रीन बैक जो है वो कहा जाता है। तो ये छोटे छोटे इंपॉर्टेंट पॉइंट्स हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है, which country has passed a new anti smoking law which ban the future generation of New Zealand from purchasing tobacco. तो अब यहाँ से भी आपको एक हिंट मिल गया होगा, चलिए कोई बात नहीं। तो किस देश ने एक धूम्रपान विरोधी कानून को पारित किया है जिसमें क्या था कि जो भावी पीढ़ी है, जो फ्यूचर जनरेशन है, उनको तंबाकू खरीदने पर प्रतिबंध लगा दिया है। तो भाई ये जो एंटी स्मोकिंग लॉ है ये पास किया है अभी हाल ही में न्यूजीलैंड ने। अब इसके तहत देखिए क्या होगा कि 1 जनवरी 2009 या उसके बाद जो भी व्यक्ति पैदा हुए हैं उनको टोबैको बेचने पर पूरा बैन लगा दिया कि वो भाई तंबाकू को नहीं बेच सकते जो इस डेट या फिर इसके बाद में पैदा हुए हैं। अगर वो फिर भी ऐसा करेंगे तो भाई उन पे फ़ाइन लगेगा, वो भी कितना, तो आप देख सकते हैं वन थाउ-, one lakh fifty thousand New Zealand dollar का जो है उन पे फ़ाइन लगाया जा सकता है। और जिस पे बैन लगेगा ना वो पूरे जीवन के लिए, यानी उसके पूरे होल लाइफ के लिए जो है वो उस पर जो है वो प्रतिबंध लागू रहेगा। तो ये अभी जो नया एंटी स्मोकिंग लॉ है ये अभी पास हुआ है कौन सी कंट्री में, सिंपल इतना ध्यान रखेंगे, न्यूजीलैंड में। न्यूजीलैंड की लोकेशन की बात करें तो आप देख सकते हैं इधर साउथ पैसिफिक ओशियन है पूरा, और यहाँ पे है तस्मान सी, और यहाँ आपको दिख रहा आइलैंड एक न्यूजीलैंड, कैपिटल है इसकी वेलिंगटन, करेंसी है डॉलर, और प्राइम मिनिस्टर है यहाँ की जेसिंडा आर्डर्न। नेक्स्ट क्वेश्चन है, where is the India Global Forum being held on 13 to 15 December 2022। तो 13 से 15 दिसंबर को इंडिया ग्लोबल फोरम जो है कहाँ आयोजित किया जा रहा, तो ये आयोजित कहाँ पे किया गया? राइट आंसर इज़ दुबई में। और इसमें किन्होंने इस, इस फोरम को अटेंड किया ये भी हमें ध्यान रखना है, राजीव चंद्रशेखर जो कि मिनिस्टर हैं state for electronics and information technology के, इन्होंने इस मीटिंग को अटेंड किया। मीटिंग हुई कहाँ पे? दुबई में।
फोरम, इस जो ये जो पूरा फोरम हुआ इसकी थीम क्या रखी गई? Globalisation of Indian tech and innovation talent. अगला क्वेश्चन है देखिए, who has inaugurated the national maternal health workshop in New Delhi? So New Delhi में राष्ट्रीय मातृ स्वास्थ्य कार्यशाला का उद्घाटन किसने किया? Answer is doctor Bharti Pravin Pawar ji के द्वारा इसका उद्घाटन किया गया। अच्छा, ये कौन है? तो इनके पास में मिनिस्ट्री है, स्टेट स्टेट मिनिस्टर है ये हेल्थ एंड फैमिली वेलफेयर की। तो इन्होंने जो है इस वर्कशॉप का जो है उद्घाटन किया है। इस वर्कशॉप की थीम रखी गई striving for zero preventable maternal mortality. More than six point three point six crore pregnant women से भी ज़्यादा जो है देखिए जो है उनको रिसीव है comprehensive antenatal care under this programme across all states and UTs. यानी इस कार्यक्रम के तहत 3.6 करोड़ से भी ज़्यादा जो भी प्रेग्नेंट वुमेन्स हैं उनको जो व्यापक प्रसव पूर्व देखभाल यानी जो पहले की केयर होती है ना, वो उनको इस प्रोग्राम से प्राप्त हुई है। और उसी के एक वर्कशॉप लगाई गई है जिसको इनॉग्रेट किया है डॉक्टर भारती प्रवीण पवार ने। और वर्कशॉप कहाँ लगाई गई? न्यू दिल्ली में। नेक्स्ट क्वेश्चन पे बढ़ते हैं। PM prime minister Modi ji attended the inaugural function of Pramukh Swami Maharaj Shatabdi Mahotsav in which city? तो प्रमुख स्वामी महाराज शताब्दी समारोह का उद्घाटन जो हुआ ये अहमदाबाद में हुआ। और ऐसे क्वेश्चन बन सकता है कि किन्होंने पार्टिसिपेट किया, अटेंड किया? प्राइम मिनिस्टर नरेंद्र मोदी जी ने। अच्छा, कुछ पुरानी मैं आपको न्यूज़ इनसे रिवाइज करवा देती हूँ प्राइम मिनिस्टर मोदी जी से रिलेटेड। तो देखिए, मोदी जी के द्वारा पंडित जसराज कल्चरल फाउंडेशन जो है इसको लॉन्च किया गया। इसके अलावा जो नेताजी सुभाष चंद्र बोस जी का होलोग्राम स्टैचू है इसको अनवील भी किया प्राइम मिनिस्टर मोदी जी ने। रामानुचार्य जी की जो टू टू हंड्रेड सिक्सटीन फुट ऊंचा जो स्टैचू है इसे अनवील किया प्राइम मिनिस्टर मोदी जी ने। प्राइम मिनिस्टर मोदी जी के द्वारा 16 जनवरी को as a national startup day बनाने का जो है डिक्लेयर किया गया। इसके अलावा फ्रेंड्स, उत्तर प्रदेश में जो गंगा एक्सप्रेस वे है उसकी जो आधारशिला है वो मोदी जी के द्वारा रखी गई। प्राइम मिनिस्टर मोदी जी के द्वारा fourteenth foundation day Umiya Mata temple का जो फोर्टीन फाउंडेशन डे हुआ इसको एड्रेस किया प्राइम मिनिस्टर मोदी जी ने। तो ये फ्रेंड्स कुछ इंपॉर्टेंट न्यूज़ है जो कि हमें याद रखनी है। अब क्वेश्चन के बारे में बात कर लेते हैं थोड़ी सी। तो देखिए, अगर हम बात करते हैं यहाँ पे महाराज शताब्दी प्रमुख स्वामी महाराज शताब्दी जी की, तो he was widely respected and admired as a great spiritual leader. तो महान आध्यात्मिक नेता के रूप में उन्हें काफ़ी ज़्यादा प्रशंसा मिली है। उनकी जो लाइफ है पूरी डेडिकेट थी स्पिरिचुअलिटी और ह्यूमैनिटी को समर्पित थी जो है उनकी पूरी लाइफ।
Next is which bank has launched a new guaranteed fortune plan, जो कि एक non linked non participating individual saving scheme है। तो ये जो गारंटीड फॉर्चून प्लान है इसे लॉन्च किया है Canara H S B C life insurance जो कंपनी है उन्होंने इसे लॉन्च किया है। इन्होंने अपने प्लान में दो चीज़ें, दो ऑप्शंस को लॉन्च किया, एक है गारंटीड सेविंग ऑप्शन, एक है गारंटीड कैशबैक ऑप्शन। इस योजना में जो केयर पे बेनिफिट नाम की एक यूनिक फीचर है वो भी जो है इस प्लान में पूरे शामिल किया गया है। इसके अलावा देखिए फ्रेंड्स, अभी कुछ फैसिलिटीज जो कि बैंक के द्वारा लॉन्च की गई उनको हम रिवाइज करते हैं। आईडीएफसी फर्स्ट बैंक ने अभी एक sticker based debit card launch किया जिसको नाम दिया फर्स्ट स्टेप। इसके अलावा यूनियन बैंक ऑफ इंडिया ने एथिकल हैकिंग जो लैब है इसे इनॉग्रेट किया। एचडीएफसी लाइफ ने लॉन्च किया इंश्योर इंडिया कैंपेन को, तो डायरेक्टली आप लोग इस एग्जाम में देखिए पूछ लेंगे कि किसने लॉन्च किया। एचडीएफसी बैंक के द्वारा स्मार्ट हब व्यापार जो कि मर्चेंट्स के लिए लॉन्च किया गया और आईसीआईसीआई बैंक ने स्मार्ट वायर फैसिलिटी को लॉन्च किया। तो ये अभी हाल फिलहाल में ही बैंक्स के द्वारा फैसिलिटीज़ को लॉन्च किया गया है, तो इन सभी को ध्यान रखिएगा। अगला क्वेश्चन है which of the following acquired the two digital first brand, एक का नाम है ओजीवा एंड सेकंड नाम है वेल बीइंग न्यूट्रिशन। तो किसने दो डिजिटल प्रथम ब्रांड जो है इनको एक्वायर किया है? तो हिंदुस्तान यूनिलीवर लिमिटेड ने इन दो ब्रांड्स को एक्वायर किया है, ओजीवा और वेलबींग न्यूट्रिशन का जो है अधिग्रहण किया गया। हिंदुस्तान यूनिलीवर लिमिटेड का देखिए प्लान है to focus on high growth area जैसे कि sleep and stress, women's health, gut health, beauty from within and plant based products. तो इनके ऊपर पूरा का पूरा ध्यान केंद्रित है हिंदुस्तान यूनिलीवर लिमिटेड का और उसी के तहत उन्होंने इन दो कंपनीज को एक्वायर किया है। हिंदुस्तान यूनिलीवर लिमिटेड के सीईओ हैं संजीव मेहता और इसका जो हेडक्वार्टर है वो है मुंबई में। नेक्स्ट क्वेश्चन है which player was crowned 2022 women's tennis association player of the year for the first time in her career. पहली बार देखिए उनके करियर में उनको प्लेयर ऑफ द ईयर का ताज पहनाया गया है और इनका नाम क्या है? Answer is Iga Swiatek. Iga Swiatek जो है पोलैंड से हैं और ये इनको चुना गया है प्लेयर ऑफ द ईयर के लिए टेनिस एसोसिएशन के द्वारा। अब यहाँ बहुत सारे नाम दिख रहे होंगे क्योंकि ये सभी इंपॉर्टेंट हैं, जैसे कि double team of a year में किसको चुना गया है ये पूछ सकते हैं, चेक रिपब्लिक की बारबरा क्रेजिकोवा और कैटरनिका सिनियाकोवा को। इसके बाद most improved player of the year के लिए किसका नाम नामित किया गया? ब्राज़ील की बीट्रिस हेडेड माया का।
नेक्स्ट है comeback player of the year के लिए चुना गया है जर्मनी की तत्जाना मारिया को, और newcomer of the year के लिए चुना गया है चाइना की जेंग क्विंगविन को। तो ये आपसे कुछ भी पूछ सकते हैं कि प्लेयर ऑफ द ईयर बताइए, comeback player of the year बताए, most improve player of the year बताएं, तो इसलिए मैंने सारी चीज़ें यहाँ पर आपको नोट करा दी हैं। नेक्स्ट है who broke the national record in the men's 200 metre individual medley heats at the short course world championship in Melbourne. पुरुषों की 200 मीटर व्यक्तिगत मिडली हीट में राष्ट्रीय रिकॉर्ड जो अभी नेशनल रिकॉर्ड तोड़ा है, ये किसने तोड़ा है? आंसर इज शिवा श्रीधर ने जो है ये नेशनल रिकॉर्ड ब्रेक किया है। शिवा ने one point five nine point eighty second में फिनिश किया अपना heat first at the Melbourne sports and aquatic centre में। तो फ्रेंड्स ये थे आज के हमारे सभी इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस। नाउ टाइम आता है रिवीजन करने का, जिसमें हम कल के क्वेश्चंस को फ्रेंड्स रिवाइज करते हैं। तो चलिए रिवीजन में देख लेते हैं। फर्स्ट क्वेश्चन देखिए हमारा क्या है friends, Who has become the third cricketer in history to score 10,000 test runs recently? Answer is Joe Root. इन हाल ही में 10,000 टेस्ट रन बनाने वाले इतिहास में तीसरे क्रिकेटर बने हैं ये। Who has won the ICC women's player of the month? तो नवंबर के लिए ICC player of the month का खिताब जीता है वुमेंस में अगर हम बात करें सिदरा अमीन ने, और अगर यही आपसे मेंस का पूछा जाता तो आंसर होता जोश बटलर। इसके बाद देखिए which team has been crowned as champions of fourth tennis premier league 2022? Answer is ये जीता है हैदराबाद स्ट्राइकर्स ने। Who has been conferred with the 25th Shri Chandrasekharendra Saraswati National Eminence Award? तो ये अवार्ड जीता है फ्रेंड्स किसने? इस अवार्ड से सम्मानित किया गया वेंकैया नायडू जी को। Which of the following organisation जिन्होंने अनाउंस किया डॉक्टर जेरेमी फरार को अपना नया चीफ साइंटिस्ट, तो किसके द्वारा घोषित किया गया? W H O. Which of the following Indian actor is among the eight people जो कि स्पेसशिप पर चंद्रमा के चारों ओर जो है वो एक फ्लाइट या उड़ान भरेंगे, उसमें से इंडियन में से कौन है? Dev Joshi. Which airline has been awarded the safety performer of the year award? तो किस एयरलाइन ने ये अवार्ड जीता है? राइट आंसर हो जाएगा स्पाइस जेट ने ये अवार्ड जीता है। Which among the following has been awarded the first rank among all Group A ministries, department and autonomous bodies? तो शिकायत निवारण सूचकांक में जो प्रथम स्थान हासिल किया है ये unique identification authority of India ने किया है। नेक्स्ट क्वेश्चन है who has inaugurated the statue of Mahakavi Subramaniam Bharathiyar? तो इनका जो स्टैचू है उसे जो है इनॉग्रेट किसके द्वारा किया गया? राइट आंसर इज तमिलनाडु के चीफ मिनिस्टर एम के स्टालिन ने।
The eighth edition of the India International Science Festival ये कौन से शहर में आयोजित किया जाएगा? तो इसका कौन सा संस्करण होगा? देखिए आठवां, और इसका आयोजन होगा भोपाल शहर में। What is the rank of India in the 2022 Hurun Global 500 list? तो फ्रेंड्स भारत की रैंक इसमें रही है फिफ्थ प्लेस पे और यूएस ने जो है इस लिस्ट में टॉप किया है। Which of the following country will host an international conference standing with the Ukrainian people? तो ये जो अंतर्राष्ट्रीय सम्मेलन है इसकी मेज़बानी कौन सा देश करेगा? Answer is France. तो फ्रेंड्स ये थे हमारे क्वेश्चंस। कल मैंने आप लोगों से क्वेश्चन पूछा था कि जो एंशिएंट पोर्ट साइट है गोदवाया, ये लोकेटेड कहाँ पे है? श्रीलंका में देखिए लोकेटेड है। सेकंड था जो दो जैन तीर्थंकर्स हैं ऋषभदेव एंड अरिष्टनेमि, इनका मेंशन जो है वो किया गया है ऋग्वेद में। तो ऋग्वेद में इनका मेंशन किया गया, ये हमें बताना था। तो फ्रेंड्स आप सभी के बिल्कुल राइट आंसर रहे थे। आज के हमारी कमेंट हैं Gurpreet Singh and at the rate user. So thank you so much once again, आप सभी को बहुत ज़्यादा शुक्रिया। एंड आपकी भी देखिए इससे काफ़ी नॉलेज इंक्रीज़ होगी और रिविज़न बहुत अच्छा होगा। तो चलिए फिर आज के क्वेश्चंस की बात करें। वेरी इंपॉर्टेंट कि जो पासपोर्ट इंडेक्स आई उसमें भी आर्टन कैपिटल के अनुसार जो पासपोर्ट इंडेक्स आई है उसमें भारत की क्या रैंक है और उसमें टॉप प्लेस पे कौन सी कंट्री है। सेकंड क्वेश्चन है मिरेकल्स ऑफ फेस योगा, इस बुक को रिलीज़ किसने किया है ये बताना है। तो मैं आशा करती हूँ कि इस वीडियो से भी आपको काफ़ी नॉलेज मिली होगी और ऐसे ही logic Pathshala से जुड़े रहें फ्रेंड्स। अगर आपको हमारा कंटेंट अच्छा लगता है, आपको क्वालिटी अच्छी लगती है तो लाइक करें, शेयर करें, सब्सक्राइब करें चैनल को। ऐसे ही इंपॉर्टेंट वीडियो में फिर आपसे मुलाकात होगी। Thank you so much for watching this video.